Hello everybody, hell garden में एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। यह BTTH novel का एपिसोड नंबर 235 और जैसा कि पिछले एपिसोड में प्योरीफाइंग डेमोनिक लोटस फ्लेम के लास्ट मैप फ्रेगमेंट का ऑक्शन शुरू हो गया था, इसमें हमें ये मालूम पड़ने वाला है कि वो नक्शे का टुकड़ा किसके हाथों में जाने वाला है। प्लस आपको और भी इंटरेस्टिंग इन्फॉर्मेशन जानने को मिल रही होगी, सो वीडियो को बिल्कुल एंड तक देखना। चलो पिछले एपिसोड का रिकैप कर लेते हैं, तब तक लाइक और सब्सक्राइब वाला बटन स्मैश हो जाना चाहिए। जैसे ही पिछले एपिसोड की शुरुआत होती है, मास्टर येलो के साथ जियान की टोली एंटर कर जाती है स्पेशल हॉल में। इस स्पेशल ट्रेड फेयर के लिए अलग से रियल बनाया गया था। जब जियान की आंखों के सामने से डार्कनेस हटती है, उसे एक स्ट्रीट दिखाई देता है। इस स्ट्रीट के दोनों साइड में हरे रंग के पत्थरों से बने प्लेटफॉर्म्स को देखा जा सकता है। इन प्लेटफॉर्म्स के ऊपर एकदम खतरनाक लेवल के आइटम्स रखे हुए होते हैं और पीछे उनका ऑनर होता है। ये ट्रेड फेयर बाकी मेलों की तरह नहीं था, यहाँ पे मौजूद हर एक आइटम की वैल्यू खतरनाक होती है। पहली गली से ही पास होते होते जियान की आंखें ऐसे चमकने लगी थी, जिन्हें देख के ऐसा लगता है वो सब कुछ ग्रैब करना चाहता है। फिर भी जियान कंट्रोल मजनू बोल के अपने आप को कंट्रोल कर लेता है। जब जियान Queen Medusa को पकड़ के तेजी से आगे बढ़ने वाला होता है, अचानक से काइलिन की बॉडी वहीं पे स्टिफ हो गई थी। उसकी नजरें होती हैं एक सात रंगों वाले पत्थर के ऊपर। जियान इस पत्थर को देख के स्टन्ड हो गया था। इसे बोलते हैं सेवन कलर्ड ओरिजिन स्टोन। ये चीज ऐसी जगह पे पाई जाती है जहाँ पे seven coloured heaven swallowing python की डेथ हुई हो। अब भाई बीबी ने डिमांड करी है तो चीज तो खरीदनी पड़ेगी, लेकिन स्टोन प्लेटफॉर्म के पीछे जो बुड्ढा बैठा हुआ था उसकी डिमांड कुछ ज्यादा हाई होती है। वो इस सेवन कलर्ड स्टोन के बदले में दो टीयर एट की मेडिसिनल पिल्स को एक्सचेंज करना चाहता था, जिन्होंने कम से कम 3 रंगों वाली पिल लाइटनिंग को एक्सपीरियंस किया हो। खैर इससे पहले जियान कोई भी डिसीजन लेता, काइलिन का फिर से ऑर्डर आ जाता है। वो कहती है इसे परचेज करो। एंड में जियान ने इसे खरीद लिया था। हालांकि 7 रंगों वाले ओरिजिन स्टोन की वैल्यू दोनों टीयर 8 की मेडिसिनल पिल्स के बराबर नहीं होती, लेकिन जियान भी जानता था कि काइलिन फालतू के डिसीजन नहीं लेती और कुछ समय के बाद ये बात साबित हो भी जाती है। जिस पत्थर को सभी 7 कलर्ड ओरिजिन स्टोन समझ रहे होते हैं, जैसे ही काइलिन अपने ब्लड को इस पर टपकाती है, वो एक्चुअली में 8 रंगों वाला ओरिजिन स्टोन निकलता है। इसकी वैल्यू तुरंत ही हजारों गुना बढ़ गई थी। हालांकि कोई भी नोटिस नहीं कर पाता कि 8वें रंग के साइड में एक 9वां रंग भी आ चुका था। खैर इसके बारे में फ्यूचर की स्टोरी मालूम पड़ेगा। आगे मास्टर येलो सभी को ले जाते हैं एक एंशिएंट हॉल में। यही इन सभी की डेस्टिनेशन होती है। इस हॉल में एंटर करने के लिए इन्विटेशन कार्ड की जरूरत होती थी, लेकिन क्योंकि हमारे मास्टर येलो एकदम पुराने खिलाड़ी हैं, उन्हें इस इन्विटेशन को हासिल करने में कोई परेशानी नहीं होती। काफी टेढ़े मेढ़े घूमने के बाद वो ऑक्शन शुरू हो गया था। ऑक्शन को कंडक्ट कर रहे होते हैं ओल्ड मैन बाओशेंग। ये ट्रेजर माउंटेन सेक्ट के चीफ होते हैं। हालांकि चीजें बहुत ही आकर्षित थी, लेकिन जियान फालतू में खर्चा नहीं करता। वो बस लिटिल फेरी डॉक्टर के लिए एक पॉइजन कोड नाम की बुक को खरीदता है। बीच में किंग कॉन्ग ग्लास बॉडी नाम की 2 स्किल का भी ऑप्शन किया गया था, लेकिन ये जियान के हाथ में नहीं लग पाती। फाइनली एंड वाले आइटम्स की बारी आ जाती है। तुरंत ही ओल्ड मैन बाओशेंग के हाथ के ऊपर एक येलो स्किन अपीयर हो गई थी। ये स्किन काफी एंशिएंट लगती है। वो इसे इंट्रोड्यूस करते हुए बोलते हैं कि भले आप सभी को चीज काफी ऑर्डिनरी लग रही हो, लेकिन ये legendary purifying demonic lotus flame की लोकेशन का एक मैप फ्रेगमेंट है। तुरंत ही पूरे हॉल में एकदम साइलेंस फैल जाता है। चलो इस एपिसोड में देखते हैं कि किसी किस्मत में आने वाला है। वीडियो को एंड तक जरूर देखना। पूरे हॉल को ऐसे साइलेंट मोड में जाते हुए देख ओल्ड मैन बाओशेंग के चेहरे पे स्माइल आती है। वो जानते थे कि प्योरीफाइंग डेमोनिक लोटस फ्लेम कितने ज्यादा खतरनाक अल्लेयर को पोजेस करती है। यही रीजन था जिसकी वजह से उन्होंने इसे सेकंड लास्ट आइटम के रूप में रखा। अभी हॉल में से कई फायरी हॉट आंखें उस मैप के फ्रेगमेंट को घूर रही होती हैं। यहाँ पे मौजूद कोई भी ऑर्डिनरी नहीं है, लेकिन ऐसा होने के बाद भी प्योरीफाइंग डेमोनिक लोटस फ्लेम जैसी चीज उनके लिए भी अल्टीमेट लेवल की चीज है। इन सभी ने इसके बारे में बस सुना ही होता है, लेकिन किसी ने इसे नहीं देखा। ऑफ कोर्स इसका मतलब ये नहीं होता कि किसी को इसकी लालसा ना हो। जब बात हो रही हो इतनी पावरफुल चीज की तो रिगार्डलेस चाहे कितना भी डेंजर इन्वॉल्व हो, ये लोगों की नजरों से नहीं बच सकती। हालांकि ये मैप का टुकड़ा प्योरीफाइंग डेमोनिक लोटस फ्लेम की पूरी लोकेशन नहीं बताता, लेकिन इसे हासिल करने के बाद कम से कम उस जगह के बारे में थोड़ी सी जानकारी मिल ही जाएगी। अगर वो इसे हासिल कर पाते हैं तो फिर बेनिफिट्स की तो बात ही मत करो। ओल्ड मैन बाओशेंग स्माइल करते हैं। वो पूरे हॉल में नजरों को घुमाने के बाद हंस के बोलते हैं, हाँ हाँ, इस मैप फ्रेगमेंट का ओनर इसे मेडिसिनल पिल्स के बदले में एक्सचेंज करना चाहता है। ऑफ कोर्स यहाँ पे वही पिल्स काउंट होंगी जिन्होंने कम से कम 6 रंगों वाली पिल लाइटनिंग को एक्सपीरियंस किया हो। नंबर्स आप सभी भी डिसाइड करेंगे। वो एक डीप आवाज में कहते हैं, चलो बिडिंग की शुरुआत करी जाए। यहाँ पे आए मैक्सिमम लोग इस नक्शे के टुकड़े में बहुत ही इंटरेस्टेड होते हैं। तुरंत एक होर्स एल्डरली आवाज आती है, 3 6 रंगों वाली पिल लाइटिंग वाली मेडिसिनल पिल्स। तुरंत ही दूसरी आवाज सुनाई दे गई थी। वो कहता है 4 6 रंगों की पिल लाइटिंग वाली मेडिसिनल पिल्स। कुछ इसी तरीके से हॉल में से अलग अलग आवाजें आनी शुरू हो जाती हैं। इस समय हॉल का एटमोस्फेयर फायरी हॉट हो गया था। बाओशेंग के मुस्कुराते हुए चेहरे के सामने तुरंत ही मैप फ्रेगमेंट की प्राइस हाई हो गई थी। यहाँ पे मौजूद सभी जानते थे कि मैप फ्रेगमेंट के सामने प्राइस कुछ भी नहीं है, और अगर किसी को ऐसी प्राइस पे करने में लॉस भी होता है तो फिर प्योरीफाइंग डेमोनिक लोटस फ्लेम को हासिल करने के जो फायदे हैं उसके सामने लोग नुकसान की परवाह नहीं करते। जब जियान देखता है कि इस टुकड़े में इतने सारे लोग इंटरेस्टेड हैं, उसकी भौहें सिकुड़ जाती हैं। वो कहता है हमें क्या करना चाहिए। यालो अपने सिर को हिलाते हुए बोलते हैं परेशान मत हो, हमें थोड़ा वेट करना होगा। यालो के रिस्पॉन्स को सुनकर जियान नॉड ही कर सकता था। वो फोर्सफुली अपने दिल को शांत करता है, लेकिन जैसे जैसे प्राइसेस बढ़ती जा रही थी जियान की भौहें और भी सिकुड़ती जा रही थी। Unexpectedly purifying demonic lotus flame को इतना खतरनाक अल्योर है, भले ही पूरे नक्शे के एक टुकड़ा ही हो, लेकिन इसके लोग एकदम पागल होने के लिए तैयार है। ऐसे गर्मी से भरे माहौल के अंदर बिड्स लगातार बढ़ती रहती हैं। अभी 10 मिनट भी नहीं गुजरे थे, प्राइस ऑलरेडी 9 मेडिसिनल पिल्स पे पहुंच जाती है। ऐसी बिडिंग को देख के इवन जियान का एक्सप्रेशन भी काफी अगली हो चुका था। उसने एक्सपेक्ट नहीं किया होता कि ये मेडिसिनल पिल्स जो कि बाहरी दुनिया में एक्सट्रीमली वैल्यूएबल है, उनका यहाँ पे इस तरीके से यूज किया जाएगा। अच्छी बात है कि अभी की प्राइस ऑलरेडी वहां तक पहुंच चुकी है कि इस लेवल पे हर एक इंसान बिड नहीं कर सकता। इस वजह से बिड करने वाले लोगों की संख्या भी घट जाती है। सभी इस बात को जानते थे कि अब जो भी लोग रह गए हैं उनके पास ही सबसे ज्यादा माल है। अभी पिछले बिड को हुए 1 मिनट हो चुका होता है, तभी हॉल में एक कोल्ड आवाज गूंजती है। ये बूढ़ी सी आवाज गुस्से से भरी हुई थी। वो कहते हैं 5 7 रंगों वाली पिल लाइटिंग वाली मेडिसिनल पिल्स। अनडाउटेडली प्राइस बहुत ही ज्यादा हाई थी। पूरा हॉल तुरंत ही क्वाइट हो जाता है। सभी की आंखें देखती हैं साउंड के ओरिजिन को। ऑफकोर्स एक दुबंग पहने बंदा दिखाई दिया था। तभी हमें एक और सिंपल सी आवाज सुनाई देती है। वो कहते हैं 8 पिल्स। इस आवाज को सुन के जियान फाइनली साय करता है। यालो ने फाइनली बिडिंग करना शुरू कर दिया है, लेकिन जियान को भी कॉन्फिडेंस नहीं होता कि यालो इस लास्ट मैक फ्रेगमेंट को ऑब्टेन कर पाएंगे। आखिरकार यहाँ पे प्रेजेंट लोगों में से कोई भी ऑर्डिनरी नहीं है। जब यालो इस तरीके से प्राइस को बढ़ाते हैं, वो बुड्ढा एक कोल्ड स्नॉट करता है। वो एक मोमेंट तक हेजिटेट करने के बाद अपनी दांती मीस के बोलता है, एक 8 रंगों वाली पिल लाइटिंग की टीरेट मेडिसिनल पिल। तुरंत ही हॉल में अप्रोर फैल जाता है। किसी ने एक्सपेक्ट नहीं किया था कि ये बंदा 8 रंगों वाली पिल लाइटिंग की पिल निकालेगा। फिर से एक हल्की सी आवाज गूंजती है। वो कहते हैं 3 पिल्स, लेकिन इस हल्की सी आवाज ने सभी को सरप्राइज कर दिया था। वो बंदा चाहे कितनी भी अनविलिंगनेस फील कर रहा हो, लेकिन उसे भी गिव अप करना ही होता है। इस बंदे को शांत होती हुई जियान रिलीफ फील करने लगा था, लेकिन इससे पहले वो अपना मुंह खोल पाता, यालो की आवाज फिर से उसके कानों में जाती है। वो कहते हैं इतनी जल्दी खुश मत हो। उसके कानों में यालो की आवाज गई थी, तभी उसे एक और कोल्ड आवाज सुनाई देती है। वो आवाज कहती है 5 पिल्स। ये सुन के जियान की फेस मसल्स ट्विच होने लगी थी। जियान की आंखें इस आवाज के ओरिजिन को ढूंढती है। उसे एक पत्थर की कुर्सी पर बैठा हुआ एक बुड्ढा दिखाई दिया था। लगता है स्किनी फिगर ने जियान की नजरों को भी सेंस कर लिया था। वो तुरंत ही अपने सर को घुमाता है। दुपंग के अंदर से उसकी डार्क और स्टर्न आंखें दिखाई देती हैं। एक इनविजिबल सी लाइट एक शार्प एरो की तरह उस बंदे की आंखों से शूट हो जाती है। इसकी वजह से एयर भी फ्लक्चुएट होने लगी थी। एट the same time जियान एक खतरनाक प्रेशर को सेंस करता है। अपने आसपास से इस प्रेशर को सेंस करके यालो हम करके कोल्ड स्नॉट करते हैं। वो रैंडमली अपने हाथ को वेव करते हैं। वो इनविजिबल प्रेशर गायब हो गया था। जब यालो सीक्रेट तरीके से इस बंदे से अटैक्स को एक्सचेंज कर रहे होते हैं, फाइनली जियान को रिकवर करने का मौका मिल जाता है। वो स्टर्न आवाज में कहता है, इस मिस्टीरियस इंसान की स्ट्रेंथ कितनी खतरनाक है। यालो सॉफ्ट आवाज में कहते हैं, तुम्हें केयरफुल रहना होगा, ये इंसान बेंचिंग क्लास में एंटर करने से बस थोड़ा सा ही पीछे है। उनकी आवाज काफी सोलम लगती है। ये सुन के जियान का एक्सप्रेशन भी चेंज हो गया था। सच में special trade fair hidden expert से भरी हुई है। जियान को वार्न करने के बाद यालो कोल्ड आवाज में कहते हैं 8 पिल्स। इस बार उनकी आवाज थोड़ी स्टर्न होती है। ऐसी प्राइस उनके एस्टिमेशन से भी ऊपर जा चुकी है। ओल्ड मैन बाओशेंग स्माइल करके पूछते हैं, हाँ हाँ, इन फ्रेंड ने 8-8 रंगों वाली पिल लाइटनिंग की मेडिसिन पिल को बिड किया है, क्या कोई प्राइस को बढ़ाना चाहेगा? ओल्ड मैन बाओशेंग के शब्दों की वजह से ये हॉल एक समय के लिए साइलेंट हो गया था। सभी की नजरें होती हैं उस स्किनी मैन की तरफ जो कि अभी तक यालो के साथ बिड कर रहा था। सभी की नजरों को अपने ऊपर आते हुए देख उस दुगले पतले दिखने वाले बंदे के चेहरे पे स्माइल आती है। वो तुरंत ही अपना मुंह खोल के बोलता है, एक 9 coloured pill lighting tier 8 medicine pill, अगर तुम प्राइस को इससे हाई कर सकते हो तो ये मैप फ्रेगमेंट तुम्हारा होगा। जब बंदा इस तरीके से बिड करता है, हॉल में मौजूद सभी ने ठंडी सांस भरी थी। उनके दिमाग में बस एक ही थॉट होता है, ये ब्लैक रोड मैन एकदम पागल हो गया है। सभी चुपचाप से अपने सिर को हिलाते हैं। इस मोमेंट में जियान का एक्सप्रेशन काफी ज्यादा ग्लूमी हो चुका होता है। उसके हाथ में भी एक 9 कलर्ड पिल लाइटिंग वाली मेडिसिन पिल है। ये एक्चुअली वही पिल बीस्ट है जिसे उसने उस दोषंग के रिमेन्स में ऑब्टेन किया था। लेकिन अगर वो पिल बीस्ट को बिड करता है तो फिर उससे काफी ज्यादा नुकसान होने वाला है। आफ्टर ऑल अगर इस पिल बीस्ट को अच्छे से नर्चर किया गया तो हो सकता है भविष्य में 9th year में एडवांस हो जाए, तब इसकी वैल्यू हजारों गुना बढ़ जाएगी। उस समय इसकी वैल्यू ऐसी हो चुकी होगी कि इसके लिए दोषंग लेवल के एक्सपर्ट भी फाइट करने के लिए तैयार हो जाएंगे। जिस चीज का ऐसा पोटेंशियल हो जियान उसे लेकर बिड नहीं कर सकता। अभी यालो लगातार अपनी चेयर पे टैप टैप कर रहे होते हैं। भले उनके चेहरे को दुपंग ने कवर करके रखा हो, लेकिन जियान को पता था कि उनकी आईब्राउज भी नेट हो चुकी है। फाइनली जियान अपने सिर को हिलाता है। अब ये समय इम्पल्सिव होने का नहीं है। भले वो प्रॉपर तरीके से मेडिसिन पिल को ऑब्टेन ना कर पाए, लेकिन जब घी सीधी उंगली से न निकल रहा हो तो फिर उंगली को टेढ़ा करना पड़ेगा। ओके, ज्यादा हो गया क्या? जियान को देख के यालो अपने हाथ को फैला देते हैं। वो नोट करते हैं, एक लो आवाज जियान के कान में एंटर करती है। यालो कहती है प्राइस कुछ ज्यादा ही खतरनाक हो चुकी है, लेकिन मैं इस इंसान के आइडेंटिटी के बारे में जानता हूँ, ये मेरा एक पुराना दुश्मन है। चलो इस मौके का फायदा उठा के मैं उस पुरानी कॉन्फ्लिक्ट को भी सॉल्व कर दूंगा। खैर जैसा यालो का कैरेक्टर है वो इस मैप के फ्रेगमेंट को इतनी आसानी से जाने नहीं देंगे। और जैसा कि जियान ने सोचा होता है, अगर वो प्रॉपर मेथड का यूज करके इसे ऑब्टेन नहीं कर पा रहे तो फिर और मेथड्स का यूज करना होगा। और ऐसी बात नहीं कि जियान और मास्टर यालो कुछ ऐसा पहली बार कर रहे हो। ब्लैक कॉर्नर रीजन में नक्शे के एक टुकड़े को हासिल करने के लिए दोनों को कुछ ऐसे मेथड का यूज करना पड़ा था। लगता है सीन फिर से रिपीट होने वाला है। हमारा ध्यान जाता है स्क्रीन से दिखने वाले ब्लैक रोड ओल्ड मैन की तरफ। उसकी सिनिस्टर ही वाली हंसी की आवाज आती है। फाइनली उसकी आंखें वापस लौटती है ओल्ड मैन बाओशेंग की तरफ। जैसे वो अपने हाथ को वेव करता है, एक सफेद रंग का खरगोश अपीयर हुआ था। तुरंत ही पूरे हॉल में एक डेंस मेडिसिनल फ्रेग्रेंस फैलती है। एक नौ रंगों की पिल लाइटिंग वाली मेडिसिन पिल को इवन बेंशिंग क्लास के एक्सपर्ट्स भी डिजायर करते हैं, तो फिर एलीट दोजोन्स की तो क्या ही बात करी जाए। हम उसके नी ओल्ड मैन को रैबिट को सहलाते हुए देखते हैं। ऑफकोर्स वो अंदर से थोड़ा दर्द फील करता है, लेकिन जब वो प्योरीफाइंग डिमोनिक लोटस फ्लेम के बारे में सोचता है, उसके हाथ में से एक ग्लो बाहर आया था जो कि उस खरगोश को कवर कर लेता है। जिसके बाद रैबिट लाइटिंग स्पीड के साथ ओल्ड मैन बाओशेंग की तरफ शूट हो जाता है। जब नौ रंगों वाली मेडिसिन पिल हवा में ट्रेवल कर रही होती है, कईयों के दिमाग में इसके ऊपर डकैती डालने का ख्याल आता है, लेकिन अच्छी बात है कि इन सभी का दिमाग थोड़ा कंट्रोल में था। अपने दिल में इम्पल्स से थोड़ा स्ट्रगल करने के बाद कोई भी एक्शन नहीं लेता। ओल्ड मैन बाओशेंग के इशारे पे वो रेड ग्लो उनके हाथ में आ जाता है। वो उस रैबिट को काफी ध्यान से इंस्पेक्ट करते हैं। जब उन्हें खरगोश के अंदर की अनबिलीवेबल लेवल की एनर्जी सेंस होती है, फाइनली उन्होंने नोट कर दिया था। इस समय उनकी आंखों में सितारे देखे जा सकते हैं। क्लियरली ओल्ड मैन बाओशेंग ने एक्सपेक्ट नहीं किया था कि कोई बिड के रूप में इस चीज का यूज करने वाला है। ओल्ड मैन बाओशेंग काफी केयरफुल तरीके से रैबिट को स्टोर करते हैं। वो कहते हैं फ्रेंड, ये ट्रांजेक्शन कंप्लीट हो गया है, अब ये मैप तुम्हें बिलोंग करता है। एक ही इशारे पे वो नक्शे का टुकड़ा एक रे ऑफ लाइट में ट्रांसफॉर्म होकर ओल्ड मैन की तरफ चला जाता है। इस टुकड़े को हासिल करने के बाद उसके चेहरे पे एक प्लीज स्माइल आती है। जब ये मैप का फ्रेगमेंट उस बुड्ढे के हाथ में टच हुआ था, हम जियान को अपने हाथ को क्लेंच करते हुए देखते हैं। उसकी उन काली आंखों में एक चिल फ्लैश हो रही थी। चाहे कुछ भी हो जाए, लेकिन जियान को इस मैप फ्रेगमेंट को ऑब्टेन करना ही होगा। अब भले ही बुड्ढा बेंशन क्लास के काफी ज्यादा करीब क्यों ना हो, लेकिन जियान इसे जाने नहीं देगा। ट्रांजैक्शन को कंप्लीट करने के बाद ओल्ड मैन बाओशेंग के चेहरे पे फिर से प्रोफेशनल स्माइल आ जाती है। वो कहते हैं स्ट्रेट फेयर का जो लास्ट आइटम होने वाला है वो कोई ऑब्जेक्ट नहीं बल्कि इन्फॉर्मेशन होगी। हालांकि ये जानकारी कुछ समय के बाद पूरे सेंट्रल प्लेन्स में फैल जाएगी। ये कहने के बाद उनकी आंखें पूरे हॉल को स्कैन करती हैं। वो कहते हैं रिलैक्स, हम इसके बदले में किसी भी रिवॉर्ड की डिमांड नहीं कर रहे हैं, लेकिन इस चीज के शॉकिंग होने की वजह से हमने इसे लास्ट में प्लेस किया है। ओल्ड मैन बाओशेंग के शब्दों को सुनकर सभी की आईब्राउज नेट हो जाती है। सभी की डाउट से भरी नजरें ओल्ड मैन बाओशेंग के ऊपर टिक गई थी। आखिर ऐसी क्या बवाल जानकारी है जो कि ट्रेड फेयर के एंड आइटम होने की वर्दी है। सभी की आंखों में अनसर्टेनिटी को देख के ओल्ड मैन बाओशेंग की आवाज पूरे हॉल में गूंजती है। वो कहते हैं लेजेंडरी बोधिसत्व ट्री रूमर्स के हिसाब से जो किसी ऑर्डिनरी एक्सपर्ट को दो शैंग में ब्रेक थ्रू करवा सकता है वो 10,000 साल बाद अपीयर हुआ है। Bodhisattva ancient tree. Old man Baosheng के शब्द किसी बॉम्ब की तरह थे। इसकी वजह से हॉल में शोर मच जाता है। कई एक्सपर्ट्स अपने दिल में शौक को कंट्रोल नहीं कर पाते, वो अचानक से अपनी सीट से खड़े हो गए थे। अगर कभी दुखी कॉन्टिनेंट के टॉप 3 ट्रेजर्स की बात करी जाएगी तो उसमें एंशिएंट बोधिसत्व ट्री जरूर आएगा।
इस बोधिसत्व एंशिएंट ट्री को नॉलेज रिइंकार्नेशन ट्री बोला जाता है। हर 1000 साल के बाद ये एक साइकिल कंप्लीट करता है। इस तरीके से जब 100 साइकिल्स कंप्लीट हो जाएंगी तब ये पेड़ मैच्योर होता है। इतने लंबे समय में बहुत चीजें चेंज हो जाती हैं, लेकिन बोधिसत्व एंशिएंट ट्री के बारे में ऐसा कहा जा सकता है कि ये चीज टाइम से बिल्कुल अलग एग्जिस्ट करती है। इसे इस कॉन्टिनेंट की एक्सट्रीमली एंशिएंट स्पीसीज कंसिडर किया जा सकता है। रूमर्स के हिसाब से बोधिसत्व एंशिएंट ट्री हर 1000 साल के बाद अपीयर होता है और ऐसा होने में पूरे कॉन्टिनेंट में हल्ला मच जाता है। अगर कॉन्टिनेंट की पुरानी हिस्ट्री को देखा जाए तो इस बोधिसत्व एंशिएंट ट्री के ऊपर फाइट करने की वजह से इवन कई दोषों की भी जान जा चुकी है। कुछ एंशिएंट रिकॉर्ड्स के हिसाब से इस दुनिया में बस एक ही एंशिएंट बोधिसत्व ट्री है। इसकी अपनी इंटेलिजेंस होती है और ये अपीयर होने के बाद अंडरग्राउंड छिप जाता है। जब तक ये पूरी तरीके से रेडी नहीं हो जाता तब तक किसी को इसकी खबर नहीं मिलती। जब लोग बात करते हैं बोधिसत्व एंशिएंट ट्री की तो फिर इसके साथ 3 शब्दों का और यूज किया जाता है। ये होते हैं तुरंत ही सेंट बन जाना, और ये शब्द खाली नहीं है। बोधिसत्व एंशिएंट ट्री के अंदर बोधिसत्व हार्ट होता है। जो भी इसे हासिल कर पाते हैं उनका दिल बोधिसत्व हार्ट में ट्रांसफॉर्म हो जाता है। फिर तो दोशेंग में एडवांस करना काफी नॉर्मल टास्क है। ये सिर्फ ऐसी कहावत नहीं है बल्कि काफी समय के एक्सपर्ट का लक अच्छा होता है। तब वो 2 स्टार दोजन की स्ट्रेंथ पे था, लेकिन जैसे उसने बोधिसत्व हार्ट को निकला उसके आगे आने वाली सारी रुकावटें डिस्ट्रॉय हो गई। उसके सिर्फ 5 सालों में दोशेंग में एडवांस होने की वजह से पूरा कॉन्टिनेंट एकदम हिल गया था। ऐसे डिवाइन इफेक्ट की वजह से लोग एकदम क्रेजी होने के लिए तैयार हैं। जो भी बोधिसत्व हार्ट को पोजेस कर पाएगा उसे दोशेंग क्लास में एडवांस होने की डायरेक्ट टिकट मिल जाएगी, जिसे इस दुनिया का पीक बोला जा सकता है। और तो और अगर हम बोधिसत्व हार्ट को सीन से हटा भी दें तब भी वो बोधिसत्व सीड्स जो कि थोड़े से इन्फीरियर होते हैं वो भी दोशेंग क्लास में एडवांस करने के चांसेस को बढ़ा देते हैं। हालांकि बोधिसत्व हार्ट जितने टेरिफाइंग नहीं होते, लेकिन वो एक्सपर्ट जो कि दोजन क्लास के पीक पे पहुंच चुके होते हैं उनके लिए चीज बेहद अट्रैक्टिव हो जाती है, क्योंकि दोजन पीक के बाद दोशेंग क्लास में एडवांस करना ये सच में बहुत ही डिफिकल्ट टास्क है। कई दोजन क्लास के एक्सपर्ट्स अपनी पूरी लाइफ टाइम तक बस वहीं पे अटके रहते हैं। इस वजह से अगर उन्हें एक बोधिसत्व सीड मिल जाता है वो कुछ भी करने के लिए तैयार हो जाएंगे। खैर पूरी कहानी का सार ये है कि जैसी बात होती है एंशिएंट बोधिसत्व ट्री की, कॉन्टिनेंट की पीक एक्सपर्ट एकदम पागल हो जाते हैं। इस वजह से जैसी ओल्ड मैन बाओशेंग की आवाज पूरे सेंट्रल प्लेन्स में फैलती है, काफी जल्दी मारकाट शुरू होने वाली है। जब जियान के चेहरे पर स्टन्ड एक्सप्रेशन था, साइड में बैठे यालो हू करके साय करते हैं। वो भी इसके ऊपर बिलीव नहीं कर पा रहे थे। ऐसी इन्फॉर्मेशन की वजह से यालो जैसे मेंटल फोर्टिट्यूड वाले इंसान को अपने आप को फोर्सफुली शांत करना पड़ रहा है। यालो गहरी सांस छोड़ने के बाद बोलते हैं ये एक्चुअली में एंशिएंट बोधिसत्व ट्री है। जियान हल्के से नोड करता है। उसके हाथ उसकी स्टोरिंग को रब कर रहे होते हैं। अंदर एक बोधिसत्व सीड था। रूमर्स के हिसाब से जिसके पास ही बोधिसत्व सीड होता है वो एंशिएंट बोधिसत्व के पेड़ को ढूंढ सकता है। तो फिर आखिर जियान ने कुछ डिस्कवर क्यों नहीं किया? क्या वो ट्री से कुछ ज्यादा ही दूरी पे है? ओल्ड मैन बाओशेंग जो कि स्टेज पे खड़े हुए होते हैं, सभी को ठंडी ठंडी सांसें भरती हुई देख उनके चेहरे पे स्माइल आती है। उन्हें भी इस बोधिसत्व ट्री को लेकर काफी ज्यादा लालसा थी। अगर वो जगह कुछ ज्यादा डेंजरस ना होती तो अभी तक अपनी टोली को लेकर उसकी तलाश में चले गए होते। खैर जब लोग धीरे धीरे शौक से रिकवर होने लगते हैं, एक बंदा पूछता है ओल्ड मैन बाओशेंग, क्या हम जान सकते हैं कि बोधिसत्व एंशिएंट ट्री की लोकेशन क्या है? इस बंदे के सवाल को पूछने के बाद सभी की एक्साइटेड आंखें ओल्ड मैन बाओशेंग के ऊपर फोकस कर लेती हैं।
देखने से तो ऐसा लग रहा है जैसे ओल्ड मैन बाओशेंग रिप्लाई नहीं करते तो फिर इनके ऊपर गैंग अटैक हो सकता है। अब मैं गैंग अटैक की बात कर रहा हूँ। एंशिएंट बोधिसत्व ट्री की वजह से सभी की रीजनिंग काफी ज्यादा कमजोर हो जाती है। खैर ओल्ड मैन बाओशेंग को भी पता होता है कि सभी इस समय क्या सोच रहे हैं। वो हंस के बोलते हैं हाँ हाँ, क्योंकि ओल्ड मैन इस बात की शुरुआत कर रही है, मैं नेचुरली चीजों को हाइड नहीं करूंगा। नेचुरली ओल्ड मैन बाओशेंग को अपनी जान की परवाह है। वो हंस के बोलते हैं एंशिएंट बोधिसत्व ट्री जिस जगह पे अपीयर हुआ है वो आप सभी से अनजान नहीं है। वो जगह है एंशिएंट वेस्टलैंड रीजन, जो कि सेंट्रल प्लेन्स के नॉर्थ ईस्टर्न रीजन के पास पड़ती है। इन शब्दों को सुन के कई लोग दूसरी तरफ देखने लगते हैं। वो लोग जो कि अभी तक इतनी ज्यादा एक्साइटेड दिखाई दे रहे थे, अचानक से इनकी आंखों में एंशियसनेस दिखाई देने लगती है। इस समय जियान की आईब्राउज भी निट हो चुकी थी। वो कहता है एक्चुअली में इतनी डेंजरस जगह पे है। नेचुरली उसने भी एंशिएंट वेस्टलैंड रीजन के बारे में सुन रखा होता है। उस लोकेशन को इस दुखी कॉन्टिनेंट की सबसे पुरानी जगह बोला जा सकता है। लोग उसे फॉरबिडन ग्राउंड की तरह देखते हैं। उस प्लेस का एटमॉस्फेयर एकदम खतरनाक है। वहाँ पे जहरीली हवाएं चलती हैं। एट the same time जमीन पे कई फियर्स बीस्ट को देखा जा सकता है। ये सभी भयानक से बीस्ट एंशिएंट टाइम के बीस्ट के डिसेंडेंट्स हैं। अगर एंशिएंट बर्ड ड्रैगन को छोड़ दिया जाए तो इनमें से कई बीस्ट की स्पीड इतनी ज्यादा पावरफुल है कि इन्हें मैजिकल बीस्ट वर्ल्ड की और भी पावरफुल ट्राइब से कंपेयर किया जा सकता है। दूसरे शब्दों में कहा जाए तो अगर हेवन फिनिक्स डीमन ट्राइब भी एंटर करती है तो फिर उनकी भी सेफली बाहर आने की कोई गारंटी नहीं है। ये सारे के सारे बीस्ट एकदम खून के प्यासे हैं। भले इनके पास ज्यादा दिमाग ना हो लेकिन इनकी स्ट्रेंथ बहुत खतरनाक है। भले कोई एक्सपर्ट दोजन क्लास के पीक पे पहुंच चुका हो तब भी वो ये नहीं कह सकता कि वो इस जगह से सक्सेसफुली बाहर आ जाएगा। और इफेक्ट कई खौफनाक इंसिडेंट ने साबित किया है। कई लोग जो कि खजानों की तलाश में वेस्टलैंड में एंटर करते हैं, इनमें से वापस लौटने वालों की संख्या बहुत ही कम होती है। इवेंचुअली इनसे कॉन्टेक्ट खत्म हो जाता है। इस वेस्टलैंड के अंदर गायब होने वाले लोगों में सेंट्रल प्लेन्स के कई जाने माने एक्सपर्ट भी शामिल हैं। जैसे जैसे एंशिएंट वेस्टलैंड रीजन में डिसअपीयर होने वाले लोगों की संख्या बढ़ती जाती है, इसकी भयानक सी रेपुटेशन भी फैल रही थी। इवेंचुअली इसमें किसी की पैर रखने की हिम्मत नहीं होती। इसका दूसरा रीजन होता है क्योंकि एंशिएंट वेस्टलैंड थोड़ी सी दूरी पे है, इस वजह से कई लोग इस डेंजरस जगह को याद नहीं रख पाते। लेकिन किसी ने एक्सपेक्ट नहीं किया होता कि इस बार एंशिएंट बोधिसत्व ट्री इस एंशिएंट वेस्टलैंड रीजन में अपीयर होगा। येलो अपने सिर को हिलाते हुए बोलते हैं, तभी मैं कहूँ कि ओल्ड फेलो इस न्यूज को क्यों फैला रहा है। जिस तरीके की रिफ्लेक्टिव ट्रेजर माउंटेन और बाकी दोनों सेक्ट की स्ट्रेंथ्स है, उनका एंशिएंट वेस्टलैंड रीजन में एंटर करना सुसाइड करने के बराबर होगा। वो अपने आगे और भी लोगों को एंटर करवाना चाहते हैं जिससे वो केओस का फायदा उठा सके। येलो भी अच्छे से जानते थे कि एंशिएंट वेस्टर्न रीजन कितना ज्यादा डेंजरस है। ओल्ड मैन बाओशेंग की पूरी बात क्लियर हो चुकी थी। ओल्ड मैन बाओशेंग बोलते हैं जब जब एंशिएंट बोधिसत्व ट्री अपीयर होता है ये अपने साथ अननेचुरल फिनोमेना को लाता है। मेरे ख्याल से एक महीने के अंदर ग्रेजुअली आप सभी इसे सेंस कर पाओगे। उस समय आपको मालूम पड़ जाएगा कि क्या मैं सच बोल रहा हूँ। ये कहने के बाद ओल्ड मैन बाओशेंग स्माइल करके बोलते हैं, मैंने जानकारी आप सभी को दे दी है। इसी के साथ हमारी special trade fair successfully complete होती है। आप सभी का इसमें पार्टिसिपेट करने के लिए धन्यवाद। हॉल में एक समय के लिए लोग शांत रहते हैं, जिसके बाद एक एक करके सभी लोग उठ के बाहर जाने लगे थे। ट्रेड फेयर को खत्म होते हुए देख येलो सॉफ्ट आवाज में कहते हैं, हमें भी चलना चाहिए। ये एंशिएंट बोधिसत्व ट्री सच में बहुत ही मिस्टीरियस चीज है। अगर हमें मौका मिलता है तो इसे इन्वेस्टिगेट करना बिल्कुल बनता है। सच में बहुत ही शानदार अपॉर्चुनिटी है। अगर वो बोधिसत्व हार्ट को हासिल कर पाते हैं तो दोशेंग में एडवांस करने का रास्ता काफी स्मूथ हो जाएगा। दूसरे शब्दों में कहा जाए तो फॉलन स्टार पवेलियन में एक जेन्युइन दोशेंग लेवल के एक्सपर्ट का जन्म होगा। उस समय जब वो हॉल ऑफ सोल का सामना कर रहे होंगे उनके जीतने के चांसेस बढ़ जाएंगे। तभी यालो हंस के बोलते हैं लेकिन हमें पहले इस एंशिएंट मैप को ऑब्टेन करना होगा। अचानक से उनका सर घूमता है। वो दुबला पतला दिखने वाला ब्लैक रोड ओल्ड मैन जिसके पास मैप का टुकड़ा है वो पीछे मुड़ के चला गया था। उसे जाती हुई देख यालो के चेहरे पे कोल्ड स्माइल आती है। तुरंत ही यालो खड़े होते हैं। वो कहते हैं let's go. बिना पीछे मुड़े वो एग्जिट की तरफ चले गए थे। जियान की टोली भी तुरंत ही उन्हें फॉलो करती है। सभी जानते थे कि इंटेंस बैटल होनी बिल्कुल पक्की है। ट्रेड फेयर के कंप्लीट होने के बाद यालो एक मोमेंट के लिए गायब हो जाते हैं। फिर वो वापस लौट के जियान की टोली को इस रेलम से बाहर ले जाते हैं। इस समय लोग जा रहे होते हैं नॉर्थ वेस्ट की तरफ। जब उन्हें एक स्टीप माउंटेन दिखाई देता है वो उसके ऊपर लैंड कर जाते हैं। यालो थोड़ी सी दूरी पर देख के हल्की आवाज में बोलते हैं वो लोग इस स्पॉट के पास जरूर होंगे। जिस तरीके का उन तीनों डीमंस का कैरेक्टर है, भले उनके हाथों में कितना ही बड़ा खजाना लग गया हो, वो इस रास्ते को बिल्कुल छोड़ने नहीं वाले। जियान नोट करके पूछता है टीचर उन लोगों का बैकग्राउंड क्या है। यालो बताते हैं इस इविल सेक्ट का नाम है क्लाउड रेन सेक्ट। ये अपनी स्ट्रेंथ को बढ़ाने के लिए मीट कर्लन्स का यूज करते हैं। और यहाँ पे मैं जिन मीट कर्लन्स की बात कर रहा हूँ वो लड़कियाँ होती है जिन्हें प्रैक्टिस करने के लिए चीप मेथड दिया जाता है। वो बेचारी दसियों सालों तक प्रैक्टिस करती है और ये लोग क्लाउड रेन सेक्ट की यूनिक इंटरकोर्स मेथड का यूज करके उन लड़कियों की बॉडी की दुखी को ऑब्जर्व कर लेते हैं। ऑफकोर्स ऐसी टेक्निक बहुत ही डेंजरस होती है। वो लेडीज जिनकी दुखी ऑब्जर्व करी जाती है वो करीब 10 दिन में बूढ़ी होकर मर जाती है। यहाँ तक बोलते बोलते यालो की आवाज में काफी गुस्सा दिखने लगा था। वो कहते हैं क्लाउड रेन सेक्ट में हजारों डिसाइपल्स हैं और ये सभी फीमेल्स हैं, लेकिन तीनों ओल्ड डीमंस इन सभी का मीट कर्लन्स की तरह यूज करते हैं। यालो की एक्सप्लेनेशन को सुन के काइलिन और लिटिल फेरी डॉक्टर का चेहरा कोल्ड हो जाता है। शाओशन कहती है इसका नाम तो शेमलेस सेक्ट होना चाहिए। यालो नोट करके बोलते हैं हाँ सही बात है, ये लोग बहुत ज्यादा बेशर्म है। इन्हें एक बार सेंट्रल पिन से भगा दिया गया था, लेकिन अनएक्सपेक्टेड बात है कि ये लोग वापस लौट आए। उस समय जब मेरी और उनके बीच में फाइट हुई थी, मैंने तीनों में से एक को तो सीरियसली इंजर्ड कर दिया था, लेकिन बचे हुए दोनों की वजह से मुझे घायल होना पड़ा। इसी रीजन की वजह से तब मैं उस ओल्ड डीमन की जान नहीं ले पाया। अनएक्सपेक्टेड बात है कितनी सालों के बाद आज मेरी इन तीनों से मुलाकात होगी। यालो का ध्यान जाता है जियान की तरफ। वो बोलते हैं जियान तुम जिस शोही टियानजुन से मिले थे, जिसे फोर टियानजुन के नाम से भी जाना जाता है, सेंट्रल प्लेन्स में इन तीनों की इविल रेपुटेशन उससे भी पुरानी है। इनमें जो सबसे बड़ा जिसका नाम है टियानी जी, वो ऑलरेडी 9 चेंज पीक दोजन में पहुंच चुका है। वहीं पे सेकंड ब्रदर जिसका नाम डीजी है, वो पीक दोजन के 8 चेंज में पहुंच चुका है। वहीं पे लास्ट में बचा रैनी जी, इसकी स्ट्रेंथ 6 चेंज पे है। जब ये तीनों अपनी स्ट्रेंथ को कंबाइन करते हैं ये एक एलीट बेंचिंग से भी कंटेंट कर सकते हैं। इस इन्फॉर्मेशन को जान के जियान की आंखों में सरप्राइज फ्लैश होता है। ये तीनों बुड्ढे सच में काफी एक्स्ट्राऑर्डिनरी है। ऐसी स्ट्रेंथ के साथ ये लोग सेंट्रल प्लेन्स में भी इवन टॉप नॉच कंसिडर करे जाएंगे। वो फाइनली रियलाइज करता है कि आखिर ये 9 रंगों वाली पिल लाइटिंग की टीयर 8 की मेडिसिन पिल कैसे बाहर निकाल पाए। जब जियान इस पूरी जानकारी को प्रोसेस कर रहा होता है, अचानक से यालो अपने सर को उठाते हैं। वो दूर की तरफ देखते हुए बोलते हैं ये लोग आ चुके हैं। यालो के शब्दों को सुनकर जियान की टोली अलर्ट मोड में आ जाती है। इन सभी की नजरें जाती हैं सामने की तरफ। कुछ पलों के बाद 3 रे ऑफ लाइट्स जियान को अपनी तरफ आती हुई दिखाई देती हैं। इन तीनों ब्लैक ग्लोज की स्पीड एकदम टेरिफाइंग थी। वो एक ही फ्लैश में 1000 फीट दूर अपीयर होते हैं, लेकिन इससे पहले वो येलो वाले माउंटेन में एंटर कर पाते, ऐसा लगता है इन तीनों ने कुछ सेंस कर लिया है। हम तीनों को तुरंत ही रुकते हुए देखते हैं। इनकी डार्क और कोल्ड आंखें सामने की तरफ देखती हैं। फाइनली इन्हें जियान का ग्रुप दिखाई दिया था। स्पेशली जैसे ही वो यालाओ को देखते हैं तीनों स्टंड हो जाते हैं। एक फ्यूरियस आवाज बोलती है, यालाओ ये एक्चुअली में तुम हो। जियान इन तीनों बुड्ढों को ध्यान से देख रहा होता है। इन तीनों का लीडर स्किनी फिगर होता है। इसका चेहरा एकदम डार्क था। इसे देखने से मालूम पड़ता है कि वही बंदा है जिसने हॉल में बिडिंग करी थी। इसके पीछे दो बंदे होते हैं, एक मिडिल एज का आदमी था और एक थोड़ा यंग होता है। भले लास्ट वाला यंग अपीयर हो रहा हो, लेकिन उसकी आंखें बताती हैं कि उसकी एज बाकी दोनों से कम नहीं है। अगर उस यंग से दिखने वाले बंदे को छोड़ दिया जाए तो फिर बाकी के दोनों लोग काफी डार्क और चिली फीलिंग देते हैं। और तो उनकी बॉडी से जो और बाहर आ रहे थे वो भी टेरिफाइंग लेवल पे पहुंच चुके होते हैं। सीन शिफ्ट होता है यालाओ की तरफ। वो दोनों हाथों को पीछे रख के हंस के बोलते हैं, तीनों ही डीमन गोस्ट हमें मिले हुए काफी समय हो गया है। वो दुगला पतला सा बुड्ढा जो कि इन तीनों का लीडर होता है, उसकी रूथलेस आंखें यालाओ को देखती हैं। वो फ्यूरियस आवाज में कहता है, मेरे खिलाफ बिट करने वाले तुम थे हाँ। भले ही टियानीजी मैटर को समझ चुका हो, लेकिन यालाओ बिल्कुल रिएक्ट नहीं करते। वो सिंपल अपने हाथ को आगे बढ़ा के बोलते हैं, उस एंशिएंट मैप को मेरे हवाले कर दो। जब टियानीजी यालाओ के शब्दों को सुनता है उसके चेहरे पे एक स्ट्रेंज स्माइल आती है। वो कहता है, टिस्क टिस्क, कितनी अनएक्सपेक्टेड बात है। इस कॉन्टिनेंट के जाने माने याओ जुंजे आज किसी को रास्ते में रोक के उसके ऊपर डकैती डाल रहे हैं। यालाओ don't give a dot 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 वाली आवाज में बोलते हैं, अगर ये तुम्हारे अलावा और कोई होता तो शायद मैं ऐसा करने से पहले एक बार जरूर सोचता। बट अच्छी बात है कि तुम तीनों हो, मुझे कोई मेंटल बर्डन फील नहीं हो रहा। भले बाकी के लोग इंसान हो, लेकिन मैं तुम तीनों को इस कैटेगरी में नहीं डालता। वो मिडिल एज मैन जो कि काफी ज्यादा ब्रूटल लग रहा होता है, यालाओ को शब्दों को सुनकर उसका चेहरा और भी डार्क हो गया था। वो कहता है, हम याओचेन, तुम ये मत सोचो अगर तुम बेंशियन क्लास में एडवांस हो चुके हो तो हम तीनों तुमसे डरने वाले हैं। पहले हमने तुम्हारी ऐसी हालत कर दी थी कि तुम्हें इंजर्ड होके हमसे भागना पड़ा था। ऐसा हमारे लिए आज भी करना पॉसिबल है। ये सुन के यालो स्माइल के साथ बोलते हैं, क्यों ना तुम एक बार ट्राई करो, साथ ही हमारी पुरानी दुश्मनियां भी खत्म हो जाएंगी। तुरंत ही यालो ने अपने पैर को आगे बढ़ाया था। वो किसी गोस्ट की तरह इन तीनों के सामने अपीयर हो जाते हैं। उनकी बॉडी से भयानक लेवल की धुकी बाहर आने लगी थी। आसमान एकदम डार्क हो जाता है। हवाओं का बहना भी तेज हो गया था। यालो को इतनी खतरनाक फोर्स को कंट्रोल करते हुए देख इन तीनों बुड्ढों के एक्सप्रेशन चेंज होते हैं। स्पेशली बात हो रही है टियानीजी की। हालांकि वो बेंशियन क्लास में एडवांस होने से बस एक कदम पीछे है, लेकिन वो अच्छे से जानता था कि गैप कितना बड़ा है। अगर वो तीनों यहाँ से आज सही सलामत वापस लौटना चाहते हैं तो आज यहाँ पे एक इंटेंस बैटल होकर ही रहेगी। खैर यालो इन तीनों को सोचने का समय नहीं देते। जैसे ही वो अपने हाथ को क्लेंच करते हैं, आसमान में काले बादल इकट्ठे होके एक बड़े से फिस्ट में ट्रांसफॉर्म हो जाते हैं। तुरंत ही भयानक सा पंच इन तीनों बुड्ढों के ऊपर एक्सप्लोसिवली शूट हो गया था। यालो को इस तरीके से अटैक करते हुए देख टियानीजी की ग्रुप की आंखें एकदम विशेष हो जाती हैं। टियानीजी चिल्ला के बोलते हैं, साथ में अटैक करो। तीनों की बॉडी से दुई की रिलीज हो गई थी, जिसके बाद इनकी दुई की 1000 फीट बड़े लाइट पिलर में ट्रांसफॉर्म होके उस बड़े से फ्लेम हैंड से टकरा जाती है। इन दोनों की कोलिजन से बैंग का साउंड आया था। फ्राइटिंग रिपल्स चारों तरफ फैलती है। इस कोलिजन की वजह से आसपास के पहाड़ ऐसे खलबला गए थे कि हम कई हल्की फुल्की चट्टानों को टूटते हुए देख सकते हैं। जैसे फ्राइटिंग हवाएं चारों तरफ फैलती हैं, टियानीजी की टोली के कदम हवा में घसीटते हुए पीछे जाते हैं।
दो और कदम पीछे लेने के बाद इनके गले से एक मफल्ड आवाज बाहर आती है। लगता है इस एक्सचेंज में इन तीनों का नुकसान हुआ है। तीनों के एक्सप्रेशन चेंज हो चुके थे। टियानीजी की आंखें फ्लिकर होती हैं। अनएक्सपेक्टेड बात है कि तीनों के हैंड्स ज्वाइन करने के बाद भी वो फिर भी डिसएडवांटेज में रहे। टियानीजी बोलता है इस ओल्ड फेलो की स्ट्रेंथ ऐसी टेरिफाइंग कैसे हो सकती है। तुरंत ही उसकी सिनिस्टर आंखें गई थी जियान के ग्रुप के ऊपर, जो कि माउंटेन के ऊपर मौजूद होता है। टियानीजी बोलता है थर्ड ब्रदर, वो तीनों इस ओल्ड फेलो के साथ आए हैं, उन्हें जल्दी से कैप्चर करो। याद रखना उन्हें कैप्चर करना है। अगर वो यालाओ से हेड ऑन टकराते हैं तो फिर रिजल्ट इनके हक में नहीं जाने वाला। इस वजह से जियान की टोली को कैप्चर करके उन्हें हॉस्टेज के रूप में यूज करना बेटर ऑप्शन है। ऐसा करने पर ही वो यहाँ से सफलतापूर्वक लौट पाएंगे। ये सुन के रेनीजी जियान के ग्रुप की तरफ देखता है। तुरंत ही उसके चेहरे पे एक इविल स्माइल आई थी। वो कहता है मुझे बस कुछ मिनट्स दो। ये कहने के बाद अपने पैरों को खाली हवा में पटकता है। वो जियान के ग्रुप की तरफ शूट हो गया था। इसे देख के यालो थोड़े टेंशन में आ जाते हैं, लेकिन इससे पहले वो रिएक्ट कर पाते हैं टियानीजी और डीहीजी अपनी फुल थ्रोटल में दुई रिलीज कर देते हैं। फाइनली वो खतरनाक अटैक्स का यूज करके यालो का रास्ता रोकने लगते हैं। इस सीन को देख के यालो की आंखें एकदम चिली हो जाती हैं। वो कहते हैं चौस है, ये तीनों नालायक लोग जब साथ में काम करते हैं तब वो यालो से जैसे जैसे करके फाइट कर पा रहे हैं। इस तरीके से इनका सेपरेट होना ये एकदम सुसाइड के बराबर है। वो जियान के ग्रुप के बारे में चिंता नहीं करते। हालांकि रेनेजी के स्ट्रेंथ 6 चेंज पीक दोजन पे है, लेकिन वो कम समय में जियान के ग्रुप को फिनिश नहीं कर सकता। तुरंत ही यालो की बॉडी से किलिंग इंटेंट रिलीज होता है। हम आसपास के स्पेस को डिस्टॉर्ट होते हुए देखते हैं। वो टियानीजी की डोर से फिर से टकरा जाते हैं। इस बार फैलने वाली रिपल और भी ज्यादा फ्राइटनिंग होती है। जब टियानीजी और डीहीजी दोनों मिलकर यालो को रोक रहे होते हैं, रेनेजी जियान के ग्रुप से थोड़ी सी दूरी पर अपीयर हो जाता है। उसकी फायरी हॉट आंखें देख रही होती है कायलिन और शाओशान के फिगर्स को। लिटिल फेरी डॉक्टर और मेड्यूसा को देख के रेनेजी अपने आप को संभाल नहीं पा रहा था। वो हंस के बोलता है अनएक्सपेक्टेड बात है कि मुझे यहाँ पे तो एक्सक्विजिट ब्यूटीज मिलेंगी। सच में इस ट्रिप का सबसे बड़ा फायदा यही है। सामने खड़ी दोनों लेडीज का जैसा डिमीनर अपीयरेंस है उससे क्लाउड एंड सेक्ट के वो मीट कलर्स बिल्कुल कंपेयर नहीं करे जा सकते। तुरंत ही रेनेजी का दिमाग गंदे विचारों से भर जाता है। रेनेजी की ऐसी ल्यूड आंखों को देख के कायलिन और शाओशान की आंख एकदम ऐसी कोल्ड हो जाती है। लाइटिंग स्पीड से दुई उनकी बॉडी के आसपास घूमने लगती है। रेनेजी अपने होठों को चाटते हुए बोलता है हे ही लड़के गो टू हेल, इन दोनों ब्यूटीज को तुम मेरे लिए छोड़ जा। ये कहने के साथ ही उसका पंच जियान की तरफ शूट हो गया था। रेनेजी का ये पंच एक फ्राइटनिंग सोनिक बूम को ला रहा होता है। साथ ही में स्पेशल क्रैक्स चारों तरफ फैलते हैं। जियान के चेहरे पे कोई भी इमोशन नहीं होता। अचानक से वो अपने पैरों को जमीन में पटकता है। बैंग आवाज के साथ सामने का पहाड़ एकदम फट गया था। एक 100 फुट बड़ा लावा पिलर बाहर आता है। ऐसा लगता है जैसे लावा की बरसात हो रही हो। इस तरीके से रेनेजी के अटैक को ब्लॉक करने के बाद जियान इस मौके का फायदा उठा के यालो की तरफ देखता है। इस समय टियानीजी और उसके भाई की ऐसी हालत होती है कि उन्हें सांस लेने का भी समय नहीं मिल रहा था। बैटल को देख के ऐसा क्लियरली लगता है कि वो लंबे समय तक टिक नहीं पाएंगे। जियान who sound के साथ अपनी सांस को एक्सहेल करता है। उसके दोनों हाथ कई कॉम्प्लिकेटेड हैंडसेस को परफॉर्म करने लगते हैं। एट the same time जियान के आईब्राउज के बीच में क्लैन टैटू अपीयर हो गया था। जैसे ही शाओ क्लैन का क्लैन टैटू अपीयर होता है, जियान का जो कि 8-7 डजन के लेवल पे होता है वो तुरंत ही पहुंच जाता है 3 चेंज पीक डजन पे।
रेनेजी एक 6 चेंज पीक दोजन एक्सपर्ट था। वो उस फोर्थ टियानजोन से काफी स्ट्रॉन्ग होता है। अभी तक जियान ने जितने भी अपोनेंट्स का सामना किया है उनमें रेनेजी की स्ट्रेंथ सबसे ज्यादा हाई है। जियान एकदम फुल अटेंशन मोड में आ जाता है। जियान के राइज हो रहे ऑरी को देख के रेनेजी तेज आवाज में हंसने लगता है। वो कहता है लड़के सच में तेरे पास कुछ स्किल्स हैं, लेकिन मुझे वो लोग बिल्कुल पसंद नहीं है जिनके पास एक से ज्यादा वुमन हो। तू चिंता मत कर, तेरे खत्म होने के बाद मैं इन दोनों ब्यूटीज का काफी अच्छे से ख्याल रखूंगा। रेनेजी के ऐसे गंदे शब्दों को सुन के कालिन की आंखें एकदम चीली हो जाती हैं। उसका लवली फिगर आसमान में जाता है। काले बादल एकदम चर्न होने लगे थे। उसका फिगर तुरंत एक 10,000 फुट बड़े 7 रंगों वाले हेवन स्वॉलोइंग पाइथन में ट्रांसफॉर्म हो जाता है। कालिन की वो ह्यूज बॉडी काले बादलों में छिपी हुई होती है। वो किसी भयानक से ड्रैगन की तरह लग रही थी। I guess तुम लोग इसे इमेजिन कर पा रहे होगे। जब कालिन 7 कलर्ड हेवन स्वॉलोइंग पाइथन में ट्रांसफॉर्म होती है, रेनेजी एक समय के लिए चौंक गया था, बट तुरंत ही वो हंसने लगता है। वो कहते हैं ओह तो ये ब्यूटी वो extend 7 coloured heaven swallowing python है। हाँ हाँ सच में डिलीशियस है, ये मुझे पसंद आई। रेनेजी के मुंह से हंसने की आवाज बाहर ही आई थी तो ये बादलों में से कलरफुल थंडरबोल्ट नीचे आया था। ट्रांसफॉर्म होने के बाद कालिन का ऑरा राइज हो चुका था। इस समय कालिन के पास 8 स्टार 2 लेवल की पावर होती है, लेकिन जब रेनेजी थंडरबोल्ट को देखता है उसके चेहरे में कोई बदलाव नहीं आया था। वो सिंपली अपने हाथों को वेव करके इस अटैक को खत्म कर देता है। अभी लिटिल फीट डॉक्टर का चेहरा भी आइसी कोल्ड था। उसकी दोनों हैंड्स चेंज होती हैं। उसके वो ब्यूटीफुल लंबे काले बाल अचानक से सफेद हो जाते हैं। शाओशन कहती है वो फुल पॉइजन बॉडी एक्टिवेट। एक दुई की जिसके अंदर घातक जहर होता है वो लाइटिंग स्पीड के साथ रेनेजी की तरफ शूट हो गई थी। ऐसी लीथल पॉइजन के साथ हवा को आती हुई देख रेनेजी फिर से तेजी से हंसने लगा था। वो कहते हैं हाँ हाँ इस ब्यूटी के पास वो फुल पॉइजन बॉडी है, सच में तुम दोनों ही काफी एक्सक्विजिट हो। भले वो इस तरीके से एक्ट कर रहा हो लेकिन इस बार उसका चेहरा इतना रिलैक्स नहीं होता। वो तुरंत ही पुल बैक करके लीथल अटैक को डॉज करता है। वो फुल पॉइजन बॉडी कुछ ज्यादा ही खतरनाक चीज है, अगर थोड़ा सा भी पॉइजन इसको टच कर लेता है तो उसके लिए चीजें काफी डेंजरस हो जाएंगी। रेनेजी एक स्ट्रेंज आवाज में बोलता है ये दोनों ब्यूटी सच में बहुत ही रूथलेस है। एक 7 कलर्ड हेवन स्वॉलोइंग पाइथन है तो दूसरी वो फुल पॉइजन बॉडी को पोजेस करती है। इन दोनों के हैंड्स को ज्वाइन करने से कोई नॉर्मल पीक दोजन इनका सामना बिल्कुल नहीं कर पाएगा, लेकिन अनफॉर्चुनेटली ही ये दोनों मुझे मिली हैं। उसके चेहरे की गंदी स्माइल और भी डेंस हो गई थी, लेकिन इससे पहले वो अटैक को लॉन्च कर पाता उसका एक्सप्रेशन चेंज हुआ था। एक टेरिफाइंग एनर्जी रिपल जिसकी वजह से उसका दिल दहल जाता है वो थोड़ी सी दूरी पर जन्म ले रही थी। ऐसी डोमिनेटिंग डिस्ट्रक्टिव फोर्स को सेंस करके रेनेजी का चेहरा शॉक से भर गया था। तुरंत ही उसकी नजर जाती है जियान के ऊपर जो कि माउंटेन के टॉप पे खड़ा हुआ था। इस समय उसके सामने 5 अलग अलग रंगों वाली फ्लेम सस्पेंडेड होती है। अगर उस लास्ट फ्लेम को छोड़ दिया जाए तो बाकी की चारों फ्लेम्स की फ्लक्चुएशंस को सेंस करके रेनेजी के एक्सप्रेशन ड्रास्टिकली चेंज हुए थे। वो कहता है चार तरीके की हेवली फ्लेम्स। रेनेजी के बदलते हुए एक्सप्रेशन को जियान भी सेंस करता है। फाइनली जियान के चेहरे पे एक डांस कोल्ड स्माइल आती है। बोन चिलिंग फ्लेम को रिफाइन करने के बाद ये उसके लिए पहली बार है जब वो इस लाइफ ट्रांसफॉर्मिंग फ्लेम को ऐड कर रहा है। चार तरीके की हेवली फ्लेम्स साथ में एक फेक हेवली फ्लेम। भले आज से पहले जियान ने कभी ऐसा न किया हो, लेकिन आज वो पहली बार 5 कलर्ड एंग्री बुद्धा लोटस को क्रिएट करेगा। अब इसकी स्ट्रेंथ कितनी ज्यादा भयानक होने वाली है ऑफकोर्स उसके बारे में हम जान रहे होंगे नेक्स्ट एपिसोड में। देखो ये सजेशन तुम लोगों का ही था। मैंने एक वीडियो में पूछा था कि क्या मुझे आधी फाइट को भी वीडियो में इंक्लूड करना चाहिए, जिसमें मैक्सिमम लोग हाँ हाँ बोल रहे थे।
नहीं तो मैं आराम से इस एपिसोड को 20 मिनट में फिनिश कर देता, जिसके बाद पूरा नेक्स्ट एपिसोड एकदम परफेक्ट होता। बट do not worry, मुझे लगता है ये वाला एपिसोड भी एकदम खतरनाक लेवल का रहा है। आपके इसके बारे में क्या ख्याल है कमेंट्स में लिख के जरूर बताना। देखो, अगर अपने सजेशंस को नहीं बताओगे तो फिर हमारे बीच में कम्युनिकेशन गैप रहेगा, जिसकी वजह से जो चीज़ें आपको पसंद है हमारे पास उसकी कोई जानकारी नहीं होगी। I hope आप सभी इस बात को समझ रहे होगे। कमेंट्स में सजेशन जरूर देना। नेक्स्ट पार्ट में हम देखने वाले हैं जियान के नए एंग्री बुद्धा लोटस को। ऑफकोर्स ऐसा हो नहीं सकता है वो मैप का टुकड़ा जियान के हाथ से बचा है, और एंड में जाके हम बात कर रहे होंगे एंशिएंट मैप की मिस्ट्री की। सो नेक्स्ट पार्ट को बिल्कुल मिस नहीं करना। अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फिर काफी हाई चांसेस है कि आप उसे मिस कर दोगे। इस वजह से फटाफट सब्सक्राइब बटन को दबा के बेल के आइकन को ऑन कर लो, जिससे फ्यूचर में आने वाले वीडियो आपके पास सबसे पहले पहुंचे। ऑफकोर्स अगर आपसे वेट नहीं किया जाता तो आप हमारे चैनल की मेंबरशिप को भी ज्वाइन कर सकते हो। ऐसा करने से आगे आने वाले वीडियोस जैसे वो प्रिपेयर होते हैं आप उन्हें रिलीज होने से पहले ही देख पाओगे, और ऑफकोर्स ऐसे हमारी भी थोड़ी हेल्प होगी। ज्वाइन का बटन चैनल की होम पेज पे मिल जाएगा, एक बार चेक जरूर करना। इस वीडियो का लाइक टारगेट है 12K का। I hope आप इसे कंप्लीट करवा दोगे। यहाँ तक हमारे साथ बने रहने के लिए धन्यवाद। चलो हम एपिसोड को यहीं पर रैप करते हैं। अगर पिछले पार्ट को मिस कर दिया था तो उसे डायरेक्टली लेफ्ट में क्लिक करके देख लो, राइट में आपको दिखाई देगा नेक्स्ट एपिसोड। ऑफकोर्स जैसे ही वो अवेलेबल होता है। Until then take care, tata, bye bye.